हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कोई कैसे हैं? रौरे मन के जोहार। आज हम अगल अगला क्लास में जाबई। हम इन कल सर्वनाम कर पढ़ाई कर रही और आज हम नागपुरी व्याकरण कर अगला अध्याय विशेषण कर करबई हम पढ़ाई, ठीक है। तो अब हम ज़्यादा देर नहीं करत ही और हम आज का जो क्लास है के विशेषण के शुरू करत ही। तो सबसे पहले विशेषण होता क्या है इसके बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे परिभाषा के द्वारा, ठीक है। विशेषण किसे कहते हैं? विशेषण सबसे पहले ये बात आता है कि जो विशेषण होता क्या है, तो क्या बोल रहा है, जे शब्द शब्द से चाहे, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, जे शब्द संज्ञा चाहे सर्वनाम कर विशेषता बताए ना ओके क्या कहल जाएला, विशेषण कहल जाएला, है ना। तो यही बोल रहा है कि जो वैसा शब्द जो संज्ञा और विशेष संज्ञा और सर्वनाम का जो विशेषता बतलाता है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। जैसे गुण, दोष और संख्या, मात्रा, ये सब के बारे में जो विशेषता बतलाता है उसे विशेषण कहते हैं। जैसे सर्वनाम के बारे में है कि वो संज्ञा के बदले में जो शब्द का प्रयोग किया जाता है वो क्या सर्वनाम कहलाता है। उसी प्रकार से विशेषण संज्ञा या विशे सर्वनाम के का जो विशेषता है, गुण है, उसको दोष है, या फिर संख्या के आधार पे हो, अवस्था के आधार पे हो, उसके आधार पे जो सर्वनाम और संज्ञा का विशेषता बतलाता है वही क्या कहलाता है, विशेषण कहलाता है, ठीक है। अगला देखेंगे नागपुरी में, नागपुरी भाषा के आधार पर विशेषण कर कितने भेद होवेला, ठीक है। तो नागपुरी भाषा में चार किस्म कर विशेषण होवेला, ठीक है। कितना प्रकार के? चार किस्म के विशेषण होते हैं। पहला है गुणवाचक होता है, दूसरा परिणामवाचक, तीसरा है संख्यावाचक और चौथा है सर्वनामिक विशेषण, ठीक है। तो इस जो प्रकार है विशेषण के उसको हम बारी बारी से एक एक करके अध्ययन करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। तो हम लोग आगे चलते हैं। सबसे पहला है, सबसे पहला है परिणामवाचक, ठीक है। परिणामवाचक होता क्या है? जेकर से कोनो चीज वस्तु जैसन मनक नाप तौल कर जानकारी मिलेला उमन परिणाम विशेषण होवेला, ठीक है। जो ऐसा वस्तु होता है या फिर माने जो भी वस्तु होता है, चाहे वो द्रव्य रूप से हो या फिर पदार्थ रूप से हो, जिसका नाप तोल किया जा सके, जिसको, जिसका हम परिणाम निकाल सके, माने हम लोग एग्जैक्ट हमें पता चले कि जो आ, ये पानी है इतना लीटर पानी है, तो इससे एक परिणाम निकलता है कि इस बोतल में इतना लीटर पानी है, तो ये एक परिणाम निकलता है, तो वही वह विशेषण होता है, वही एक विशेषता होता है उस बोतल का, उस पानी का, यही एक विशेषता होता है। जैसे में देख लीजिए, तीन पुरसा पानी, दो बीता रबड़, चार बोतल पानी, है ना। यहाँ पे तीन पुरसा पानी, यहाँ पे पानी की क्या विशेषता है कि पानी तीन पुरसा है, और जो रबड़ है उसका क्या है, दो की दो बीता का रबड़ है, और पान बोतल क्या है, तीन चार बोतल पानी, यहाँ पे पानी चार बोतल है, यहाँ पे पानी का विशेषता हो रहा है कि वो चार बोतल का पानी है, है ना। यहाँ पे से क्या पता चल रहा है कि वो एक परिणाम निकल रहा है कि वो कितना है, कितना है, मैंने नाप तौल का पता चल रहा है ना। तो हम लोग अब आगे जाएंगे। अगला है, अगला भेद है विशेषण का, संख्या विशेषण, संख्यावाचक विशेषण। ठीक है, तो संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? संज्ञा चाहे सर्वनाम कर संख्या कर बोध जे विशेषण द्वारा होवेला उके संख्यावाचक विशेषण कहना, है ना। वैसा संज्ञा वैसा सर्वनाम जिससे संख्या का बोध होता है, नंबर का बोध होता है, वो क्या कहलाता है? संख्यावाचक कहलाता है। जैसे ई कोठरी में पांच आदमी सुतेना, है ना। कितना आदमी सुतेना? पांच आदमी, है ना। और इसमें क्या हुआ, संख्या पता चला कि ये कोठरी में माने ये कमरा में पांच लोग सोते हैं, पांच आदमी सोते हैं, संख्या पता चला, पांच संख्या, है ना। और अगला है, अगला है कि ऊ परीक्षा में पहिल स्थान लानलक, है ना। के कोई इंसान के बारे में बोला है, मतलब क्या बोला, संज्ञा या सर्वनाम संख्या का बोध बताता है, वही क्या कहलाता है, संख्यावाचक। तो वही बोल रहा है कि ऊ परीक्षा में माने संज्ञा के बदले यहाँ सर्वनाम यूज हुआ ऊ, किसी व्यक्ति के बारे में बोला कि ऊ परीक्षा में पहला स्थान लाया, मतलब संख्या का बोध हुआ पहला स्थान लाया, तो वही संख्यावाचक विशेषण है। और ये जो संख्यावाचक विशेषण है वो दो तरह के होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक और एक अनिश्चित संख्यावाचक। तो निश्चित संख्यावाचक क्या होता है? जेकर में निश्चित संख्या कर बोध होवेला, जिससे जिसका में निश्चित संख्या का जानकारी मिलता है, है ना, मन कंफर्म संख्या पता चलता है, मन उसको अंदाज़ा करना नहीं है कि मुझे संख्या पता है। जैसे पहला, पहला बेटा, माने वहाँ वो इंसान है, वो आदमी है, उसका चार बेटा है, तो वो फलना जो है वो पहला बेटा है, तो पहला बेटा है तो कंफर्म है कि वो पहला ही बेटा है। और अगला क्या बोलता है, जैसे में चार किताब, तो मुझे पता है कि उसके पास चार किताब है, कंफर्म है कि मुझे पता है कि चार किताब है, है ना। और एक 50 साल, मतलब वो 50 साल का इंसान है, वो 50 साल का वृद्ध है, वह चीज़ का पता चलता है, उनसे संख्या का कंफर्म पता चल रहा है, है ना। और अगला है अनिश्चित संख्या विशेषण, जेकर में निश्चित संख्या कर जानकारी नहीं मिलेला, है ना। जेकर में निश्चित संख्या कर क्या बोलता है, जानकारी नहीं मिलेला, मतलब इसमें कंफर्म पता नहीं है कि वो संख्या कितना है, कितना संख्या में है, है ना। जैसा निश्चित संख्या में क्या बोला कि पहला बेटा, चार किताब, ये सब कंफर्म है कि हाँ उसका पहला बेटा है, वो चार किताब है, पता है। लेकिन जो अनिश्चित संख्या है उसमें कंफर्म नहीं है, माने उसको आभास कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये कर सकते हैं, है ना। जैसे क्या तनिक, तनिक तो कितना तनिक, कोई तो इसका कंफर्म नहीं है। थोड़े तो कितना थोड़े, आधा लीटर, एक पाव या फिर चुन्नू सा, कुछ पता नहीं है, है ना। उसमें क्या करना, अंदाज़ा से ही देना है कि थोड़े से देना है। अगला बगरा, तो कितना बगरा, माने कंफर्म पता नहीं है, तो इस सबको अंदाज से करना है। वही सब क्या कहलाता है, अनिश्चित संख्या विशेषण कहते हैं। तो वही आज ये संख्यावाचक विशेषण है। समझ में आ गया? आगे बढ़ेंगे। आगे है लास्ट है ये सर्वनामिक विशेषण। सर्वनामिक विशेषण से ही पता चल रहा है ये सर्वनाम से रिलेटेड है, है ना। तो इसको हम लोग पढ़ेंगे। कुछ सर्वनाम मन में जब कोनो संज्ञा कर विशेषता बताए के विशेषण कर रूप में व्यवहार होना तब उके सर्वनामिक विशेषण कहल जाएला, है ना। तो क्या बोल रहा है, वैसा सर्वनाम सब है जो संज्ञा का विशेषता बतलाने के लिए ऐसे सर्वनाम का इस्तेमाल करता है, वही सर्वनामिक विशेषण कहलाता है। समझ में आया? तो यही बोल रहा है कि वैसा संज्ञा है जो कोई संज्ञा है, जैसे राम, है ना, राम जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे राम जाता है संज्ञा है, तो उस सर्वनाम मतलब विशेषता, उसका विशेषता के लिए उसका प्रयोग किया जाता है। जैसे राम जाता है तो ऊ जाता है, तो ऊ लग गया सर्वनाम। तो जैसे हम देख लीजिए, जैसे हमें समझ में आ जाएगा, यहाँ है कि ई किताब, किताब पता है लेकिन ई किताब, यहाँ पे ई किताब लगा तो क्या हो गया, एक विशेषता हो गया किताब का। वो किताब, एक एकर मोबाइल, तो मतलब एक तरह से कहेंगे ये क्या विशेषण हो जाता है, सर्वनामिक विशेषण, जो सर्वनाम का संज्ञा का विशेषता बतलाने के लिए सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है, वही सर्वनामिक विशेषण कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गया? अब आगे देखेंगे। चलिए, आज ये विशेषण समाप्त होता है। तो यहीं तक था आज का क्लास। तो विशेषण को ध्यान देना है कि सर्वनाम सर्व विशेषण के कितने प्रकार हैं, विशेषण होता क्या है, ये सबको याद रखना है, ध्यान देना है, क्योंकि किसी भी तरह से क्वेश्चन आ सकता है, तो इन सब बातों को ध्यान देना है। तो आज के लिए इतना ही। हम मिलेंगे कल। कल हम विशेषण बनाना सीखेंगे कल के क्लास में कि विशेषण किस तरह से बनता है, वो सब का हम अध्ययन करेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आज के वीडियो को देखने के लिए। और अगर आप लोगों को कुछ सीखने मिला तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। कल मिलते हैं।